हाला सुडेंट्स मेरा नाम दॉक्टर के जिंद पुरहीत है अगर आप IIT जहम 2025 एक्जाम का फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो कैसे एक्जाम का फॉर्म फिल करना है इसको स्टिप बाई स्टिप बताऊंगा प्लस जो इंपॉर्टेंट डेट से कि सर एक्जाम का फॉर्म भरन कौन सी डेट से स्टार्ट हुआ सिर क्या इसकी लास डेट है सर एडमिट कार्ट कब आएगा सर एक्जाम कब आएगा सर रिजल्ट कब आएगा सर उसकी काउंसलिंग कब शुरू होगी यह सब इंफॉर्मेशन भी आपको देने वाला हूं प्लस इलिजिबिटी क्राइटी के अंदर यह होता है कि सर क्या बीटे के स्टुडेंट्स भी आएटी जहम एक्जाम के लिए इलिजिबल है यह भी बताने की कोशिश करूंगा तो सुन्ट शुरू करता है तो सुन्ट सबसे पहले बात करते हैं इंपार्टेंट डेट के बारे में तो इसका जो नौटिफि यहाँ पर डल गई है जिसे कि examination center है test paper है category है या gender है तो इसको 18 November तक आप change कर सकते हैं अगर आप OBC non criminal layer में आते हैं या EWS का जो certificate है वो अगर आपके पास अभी ready नहीं है तो आप 20 November तक यहाँ पे upload कर सकते हैं इसका जो admit card है वो जनवरी 25 में आ जाएगा first week या second week में date of examination की ब कराया जाता है और इसका जो result है वो 19 March 2025 को release हो जाएगा इसका जो scorecard है वो 25 मार्च को आपको मिल जाएगा इसका जो counseling है वो 2 April से शुरू हो जाएगा मतब 2 April 2025 से इसकी counseling process start हो जाएगा इस बार का जो IAT GM exam है वो IAT दिल्ली कराने वाला है प्रस एक confusion यह कि sir क्या जो BTEC student है वो IAT GM exam दे सकते हैं बिल्कुल दे सकते हैं अगर आप BTEC कर रहें तो आप यहाँ पर IAT GM exam के लिए eligible है तो आप physics, chemistry, mathematics जो भी subject आप चूज़ करना चाहा है उसके अंदर आप IAT GM exam के अंदर appear हो सकते हैं इसमें कोई issue नहीं है बात करते हैं कि sir form कैसे बरना है step by step process समझाने की कोशिश करूँगा फिर भी अगर आपका कोई doubt रहे जाता है तो आप comment box में यहाँ पर बात कर सकते हैं comment box में मुझे बता सकते हैं इसलिए official website है यहाँ पर आपको एक दिखरा होगा notice jam 2025 application portal for registration will open on 3 September 2024 यहाँ पर link भी दे रखा है इसका link में password मांगेगा आप confused जाओगे sir login और password तो मेरे पास है नहीं पर भाईया नीचे एक register here लिखा हुआ रहा है भाईया आपको पहले यहाँ पर click करना है पहले आपको अपने आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा register करना पड़ेगा इसके लिए आपको यहाँ पर अपना नाम डालना तो examination center पर आपका आधार card यहाँ पर पूछा जाएगा और आधार card के अंदर अगर by chance नाम गलत है क्योंकि यह नाम आपके admit card बजाएगा तो यह आपको थोड़ा सा check करना है ध्यान रखना वही नाम भरना है जो आपके आधार card और 10th class की mark sheet के अंदर है फिर आपको यहाँ email address भरना है email address आप वही डालना है जिसका access आपके पास है क्योंकि जब आप form fill करेंगे तो यह आपको email verify करवाएगा और आपका जैसे यहाँ पर registration complete होगा तो आपके पास एक email आएगा जहाँ पर आपका enrollment ID आने वाला है और एक OTP आएगा तो आपके पास वही email ID यहाँ पर ड दलना है जो कि आपके पास है क्योंकि उस पर भी OTP आएगा और वह भी आपको verification के लिए बोलेगा उसके बाद फिर आपको यहाँ पर password set करना है पासवर्ड आपको ऐसा set करना है जो की easy to आपको remember हो है ना ऐसा नहीं कि पता पड़ा कि ऐसा password set कर दिया कि आप बूली गए है जिसे माल लीजिए आपका नाम आजये तो AJ underscore फिर आप 123 या जो भी आपका mobile नंबर का NDZ या date of birth या ऐसा कुछ भी whatever you want आप इसको डाल दीजे और उसको यहाँ पर क्या कर दीजे आप confirm कर दीजे जो आप यहाँ डाल रहे होई और password को याद रखना है बूलना ने क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो आपको एक बार जिसे कंटीज करेंगे उसके पास एक email भी आएगा तो आपको अपने email एडी चेक कर लेनी है जिसे आप email अप खोलोगे तो आपको यहाँ पर आपका enrollment ID और एक OTP आएगा तो enrollment ID आप यहाँ से याद कर लेजी क्योंकि जब भी आ आप आने वाले समय में इस form को जब आप खोलोगे, admit card आएगा, आपका result आएगा, जो भी आएगा, वो इस enrollment ID होने वाला है, तो इसको आपको याद रख लेना है, save कर लेना है, ठीके ना, फिर आप क्या करेंगे सुन, अब आप इस same page पे चले जाएंगे, मैंने आपको बोला यहाँ से register करना है, अब आपके पास भीया, enrollment ID आच चुका है, आपने password भी set कर लिया, इसको भर दीजे, यहाँ capture आएगा, 9-7 जो भी इसका value रख के इसको login कर दीजे, जैसे आप login करेंगे, तो आपके पास यहाँ पे application status बुचेगा, यहाँ पे आपको tick करना है, कि I hereby declare that I have read the jam 2025 information brochure, यह पूरी information आपको पढ़के, यहाँ पर tick करके, इसको start filling jam 2025 application form पे click कर देना है, जैसे मैंने gate का form भी अगर आप भरना चाहरे है, तो इसका भी मैंने पुरा process बतार कर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, तो आप देख सकते है, उसका thumbnail भी यहाँ पे, देख सकते यहाँ पर आपको exam detail डालने ही, कि आप exam एक paper में देना चाहते हैं, दो paper में देना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पर दो को select करेंगे, तो पहला आपने जिसमाल लिए match भर दिया, यह आपके बास option बोलेगा, भी कौन को on subject आप भरना चाहते हैं, तो इस विए आप match भरेंग तो परसान होने के आप सकता नहीं है, उसके बाद फिर आपको यहाँ पर center choice करनी है, इस उन center में यहाँ पर zone wise आपको center मिलेंगे, तो जो भी जिस zone का आप center first select कर रहे हैं, remaining जो centers के आपको option मिलेंगे, वो same zone के मिलेंगे, जिसमाल लिए आपने जैपूर भरा, दूसरा आप चूज कर लिजे भिलवारा, जोत्पू, जो भी आपके nearest places हैं, उनको आप चूज कर लिजे, और फिर वहाँ पर save and next पर जले जाएंगे, जैसे आप save करेंगे, तो यहाँ से आपको वापिस आपका enrollment ID अपने आप लिखा हूँ आएगा, आपका नाम भी लिखा हूँ तो date of birth आपकी जो भी है, वो भर दीजे, confirm date पर click करेंगे, जैसे confirm date पर click करेंगे, तो आपका यहाँ पर date of birth confirm हो जाएगा, फिर जो भी आपका like gender है, nationality है, category है, वो आपको यहाँ पर बर देना, कर बाइचांस category में आप general EWSR है या OBC non-crimalier, SCSTR है, तो उसकी साब साब document upload करेंगे, वहाँ पर उस category का certificate आप से वो upload करने के लिए बोलेगा, तो भी आपको थोड़ा सा ज्यान देने की आवशकता है, अब यहाँ पर आपको देखो, यह email verify करने के लिए बोल रहा है, जिससे आप email verify करेंगे, तो यहाँ पका email ID लिखा जाएगा, और email पर आपके ब आपके पास वापिस OTP आजाएगा, परेसान होनी का आप सकता, नहीं है, आगे बढ़ता है, इस दो नेशनल्टी में जो भी इंडियन है, फिर category आपने भरी दिया है, उसके बाद यहाँ पर आपको country permanent residence क्या है, unit territory है, कौन सा state है आपका, आपका जो valid photo ID कौन सा है, तो normally आप आधार कार्ड डाल दीजें, बाग अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं तो आप दूसरा भी यहाँ पर रख सकता है, उसके जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है, या जो भी आपका ID नमर पर डाल देना, parents या guardian का नाम डालना है, अगर parents है, तो फिर आपके father ही हो जाए एडर्स आपके एकदम सही होना चाहिए, और 7 next करके आप आगे बढ़ सकते हैं, उसके बद आपकी यहाँ पर, qualifying degree के बारे में पूछेगा, तो qualifying degree में आपको यहाँ पर जो भी आपका college है, जहां के आप रेने वाले है, वहां का आपको pin code डालना है, pin code country है, state है, then आपका city ज आपको यहाँ पर डालना है, पर यहाँ पर ऐसा नहीं का आप IATGM 2025 का enrollment ID डाल दे, यह जो भी आपने graduation किया है, या कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि बढ़ कर चुके है, ऐसा नहीं, जो स्ट्रेंट भी BSC 3rd year में, वह जो भी उनका roll number यह institute code है, वह आपको यहाँ पर डाल देना है, qualifying degree में आपके पास पूछेगा BA, MB, BSC, सब कुछ आपको पूछेगा, आपने क्या degree आप कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि qualifying degree मतलब आप कर चुके हैं, भी आप कर रहे हैं, रहे हैं, वह भी आप डाल सकते हैं, समालिज आप BSC कर रहे हैं, BSC कर दीजे, उसका discipline पूछेगा, कि BSC mathematics, आपको लगता है कि नहीं, सर मेरा, तो physics, chemistry, biology, तो वह आजाएगा, रहें, यह अगर आपको यह और भी subject है, उसके साब से यहाँ पर चूज कर सकते हैं, एक confusion यह कि सर बीटेक वाले कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, यहाँ बीटेक वाले कर सकते हैं, यहाँ बीटेक वाला about degree, अगर आपने नो बोला है, तो यहाँ पर 24-25 दिखा जाएगा, तो अगर आपकी 25 में complete होने वाली है, तो 25 सुच कर लिजे, आपको लगता है, 24 मेरी complete होने वाली है, तो 24 में लगता है, अगर बाइचे साब अलड़ी कर चुके हैं, यहाँ पर yes आजाएगा, और फिर उस आपको फोटोग्राफ अपलूड करना है, अब बोलोगे सिर्ट कौन सा फोटो अपलूड करना है, कैसा है, तो भी आप information brochure देखेंगे, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा, वैसे यहाँ लिखा हो आएगा पूरा upload JPEG या PNG file only with the minimum pixel size 200 into 250 है ना, और यहाँ पर पूरा आप पर फोटो आपका उस size में convert होके मिल जाएगा, आपको फोटो अपलूड करना होगा, यहाँ पर signature आपको upload करना है, वाइट पेपर पर sign करके आपको यहाँ पर upload करना है, अपलोड category certificate अगर आपने category select करी है, तो आपको यहाँ पर category डाली है, तो यह वाल आपको नजर नहीं आपको कहां से information मिली है, इसके बारे में आप डाल सकते हैं, आप हमारा YouTube चैनल भी डाल सकते हैं, फिर यहाँ पर जो भी आपने भरा है, वो यहाँ पर view application या review and submit आजाएगा, तो जिसे आप review and submit पर जाएगे, फिर declaration मांगेगा, declaration पर वो पूछेगा कि भी आपने जो information भरी ह तो वो आपको टिक करके, फिर finalist को क्या कर देना है, submit करना है, submit करते हैं, आपको payment का option आजाएगा, इसके लिए अगर आप female candidate है, या SCST या PWD candidate है, तो आपको एक paper का 900 रुपे भरना है, और अगर आपके दो paper है, तो आपको 1250 रुपरना है, अगर आप यहाँ पे other category में, ले number तक आप कर सकते हैं, यह वाला का, मैंना, तो सुन category को change करना चाहते हैं, या gender को change करना चाहते हैं, test paper change करना चाहते हैं, examination city को change करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे 300 रुपे extra pay करने पड़ेंगे, इन changes के लिए, तो यह आपको ध्यान देने की आवश्यक्ता है, तो मुझ जरूर फिल करिए, अगर आप B.Tech कर रहे हैं, तो भी आपको करना चाहिए, कोई नुकसान नहीं है, आपको exam की तयारी करके इस exam को देना चाहिए, क्योंकि इस exam को आप देते हैं, तो आपकी बहुत सारी opportunities यहाँ पे बनती हैं, आप IIT से या NIT से master's कर सकते हैं, PhD कर सकते हैं या हमार सिर्प्लस, PhD Integrated Program में admission ले सकते हैं, IIT में जाना, NIT में जाना, कहने कहीं, आपके career के लिए बहुत ही अच्छा है, तो आपको जरूर यह करना चाहिए, और अगर आपके मन में सवाल है कि सर में देना तो चाहता हूँ, पर eligibility criteria क्या है, या फिर इसका career scope क्या है, तो इ 5000 में आपको course provide कर रहे है, जाप पर live classes, recorded, PDF, DPP, foundation, crash course, full course, सब कुछ आपको देने वाले है, 5000 में जो की बहुत nominal price है, जिस पर हम आपको subscription provide कर रहे है, आप बिल्कुल ले सकते हैं, अपनी तयारी हमारा साथ कर सकते हैं, अगर आप जेम दोजार 26 की तयारी करना चाह रहे है, अ सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो भी students यहाँ पर win करेंगे, उनको हमारी तरफ से prices दिये जाएंगे, यहाँ पर whatsapp group भी दे रहा है, इसको आप यहाँ पर join कर सकते हैं, इसका जो link है हमने description में भी provide कर रहे है, वहाँ से आप join कर सकते हैं, बाकि हमारी जो books है, वो CSIR, NET और ITGM के लिए match care app पर बहुत nominal price पर हमने available कर रहे हैं, तो वहाँ से आप इनको buy कर सकते हैं, आपको और भी updates है, इसे related, तो आप हमारा telegram join कर लेजाएं, यहाँ पर हम बहुत सारी updates देते रहे हैं, इसको आप match care app है, यह Android और iOS पर available है, इसको आप download कर सकते हैं, कैसे match care app पर subscription लेना, इसका वीडियो आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं, इसको नगर आप IDGM exam exam के ब subscribe कर सकते हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, bye bye